Hello everyone, कैसे आप सब, I hope आप सब अच्छे होंगे and welcome back to my channel, मेरा नाम नेतिका है और जैसे कि आप देख सकते हैं, ये है black bead bracelet, इसे हम नजरिया bracelet भी बोलते हैं, जो हम बच्चो को पहनाते हैं तो चलिए अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं, bracelet बनाने के लिए हम ही चाहिए, charms या pendant, black bead chain, इसे हम मंगल सुत्र बनाने के लिए भी यूज़ करते हैं जंप रेंग, कड़ी, लॉक, प्लायर, कॉटर हम सबसे पहले chain ले लेंगे, यह black bead chain है, इसे हम बंगल सुत्र बनाने के लिए भी यूज़ करते हैं और इसे हम bracelet बनाने के लिए भी यूज़ करेंगे तो इस chain को मैं measure करके cut नहीं कर रही हूँ, बलकि beads जो है इसमें black beads उसे count करके लगाऊंगी तो मैं 12 beads ले रही हूँ, इसे count कर लेंगे तो जो 12 beads count करने के बाद जो 13 beads से हम वहाँ पर काटेंगे 13 beads के बाद काटेंगे और जो 13 beads से उसे हम निकाल देंगे इस तरह से और जो wire है उसे हम cutter से cut कर लेंगे इस तरह cutter से हम बचे है wire को cut कर लेंगे same हम ऐसे ही दूसरी line भी cut कर लेंगे हम ऐसी ही सबसे पहले beads count करेंगे 12 beads count करेंगे 12 beads के बाद हम 13 beads के बाद काटेंगे इस तरह 13 beads के बाद हम cut करेंगे और 13 beads है यह beads को हम निकाल देंगे और बचे हुए जो wire है उसे हम cut कर लेंगे इस तरह से हम जो भी बचे में wire है उसे हम cutter से कट कर लेंगे तो यह हमारी दो line ready हो गई है bracelet की यह दो line ready हो गई है अब हम जंप रिंग डालेंगे चेन में जो hole है वह बहुत ही छोटी होती है जिससे जंप रिंग हम नहीं डाल पाते हैं उसमें जंप रिंग डालने में दिकत होती है तो हम जो chain में hole है उसे हम पहले बढ़ा कर लेंगे जैसे प्लायर की starting में थोड़ी है तो मैं उसे डाल की थोड़ी सी hole बड़ा कर रहे हूं तो आप इस तरह भी कर सकते हैं या आपके पास कोई pointed तार है उससे भी कर सकते हैं तो यह hole थोड़ी बड़ी हो गई है अब इसमें जंपरिंग हम डालेंगे तो जंपरिंग इजली उसमें घुस जाएगी तो इस तरह जंपरिंग इजली उसमें घुस गई है अब हम जंपरिंग में pendant डालेंगे या चाम डालेंगे तो मैं चाम को डाल रही हूं जंपरिंग में और उसे प्लायर की हल्प से अच्छे से क्लोज कर देंगे कि अच्छे से क्लोज करके हम उसे अच्छे से प्रेस कर लेंगे तो यह कुछ इस तरह दिख रहा है सेम हम डूसरी साइड भी ऐसी करेंगे और जो एंड से हम उसमें भी जंपरिंग्स लगा देंगे तो मैंने जंपरिंग लगा के चेन अटैच कर दिया है और एंड्स में भी मैंने जंपरिंग लगा दिया है अब हम कड़ी और लॉक लगाएंगे एक साइड हम कड़ी को अटैच करेंगे और एक साइड हम लॉक को अटैच करेंगे कुछ इस तरह से अटैच करेंगे तो प्लायर से हम जंप रिंग को थोड़ा उपिन कर लेंगे और उसमें लॉक डाल लेंगे और प्लायर से फिर से उसे हम क्लोज कर देंगे और दूसरी साइड हम कड़ी को डालेंगे तो यह हमारा ब्रेसलेट रेडी हो गया है जैसे आप देख सकते हैं बहुत ही इजी और बहुत ही सिंपल है आप सिंपली ब्लैक बीड का भी बना सकते हैं तार में डालके गेर वायर में डालके से मैंने दूसरा ऐसा बना लिया है दूसरा चाम कभी मैंने बना लिया है आप अलग-अलग चाम का यूज करके बच्चों के ऐसा बना सकते हैं I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी तो इस वीडियो को लाइक करिएगा सेर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा तो मेरे नेक्स वीडियो में तिल दें बाई और थैंक्यो फॉर वाचिएंग